दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इंडक्शन मोटर और सिंक्रोनस मोटर दोनों में क्या अंतर होता है अक्सार इंटरिव्यू अगर आमें भी पूछ लिया जाता है और आपके मन में भी यह चीज़ कंफ्यूजन रहती होगी कि सिंक्रोनस मोटर और सय वीडियुजाब कि स्वेडियू आपके शु Huafrone मोटर जो होती है उसी स्पीड के साथ जो मारा रोतर होता है वो भी घूमता है क्योंकि देखिए इस तरह से माली हमारी मोटर होती है इसका यह स्टेटर होता है तो यह स्टेटर है और ये हमारा rotor है मतलब इसमें जो हम three face देते हैं तो इसकी जो speed होती है मतलब जितना ये magnetic field बनाएगा जितनी speed से चलाने के लिए उसी speed पर ये rotor घूमेगा जो हमारी synchronous speed होती है synchronous motor होती है उसमें तो जितनी speed इसकी होगी stator की उसी speed पर ये हमारा rotor भी घूमेगा दूसरा point होता है इसमें लेकिन जो हमारी induction motor होती है उसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है इसमें जो rotor की speed होती है वह कम होती है जो इस rotor होता है वह कम speed पर घूमता है stator की speed ज़्यादा होती है मतलब यह हुआ कि इसमें क्या होता है कि रोटर की स्पीड और स्टेटर की स्पीड मैच करती है सेम होती है लेकिन जो हमारी इंडक्शन मोटर होती है उसमें जो स्टेटर की स्पीड होती है वह ज्यादा होती है और रोटर की स्पीड कम होती है इंडक्शन मोटर में और यह ज शास आर्पियम जो होता है इसी को हम slip बोलते हैं ठीक है कि रोटर की स्पीड और इस्टेटर की स्पीड में जो अंतर होता है उसी को हम slip बोलते हैं अगला पॉइंट है कि induction motor self start होती है पर जो synchronous motor होती है वह self start नहीं होती है क्योंकि synchronous motor को चलानी के लिए हम एक pony motor की जरूरत होती है क्या होता है कि ऐसे हमारी यह synchronous motor हो गई इसके साथ में एक motor हम और connect करते हैं इसको बोलते हैं pony motor यह motor start करती है पहले इस motor को synchronous motor को start करने के लिए पहले हमें pony motor को supply देनी पड़ेगी वह motor इस motor को start करेगी तो इस यह जो होती है यह सहाइक motor होती है जो हमारी pony motor होती है लेकिन जो हमारी induction motor होती है उसमें क्या होता है यह हमारी induction motor हो गई ठीक है तो इसमें क्या होता है कि जैसे हम three face supply देते हैं वह तुरंट चल जाती है मतलब यह हुआ कि जो induction motor होती है वह self start होती है लेकिन जो synchronous motor होती है वो हमारी self start नहीं होती है अगला point है जो हमारा power factor होता है वो synchronous motor से improve होता है क्या होता है कि जो load होता है load मतब जो आपका factory का load हो या कहीं कभी load हो उस load के parallel में हम जो हमारी synchronous motor होती है उसको हम लगा देते हैं तो उससे क्या होता है कि power factor maintain करता है, जो हमारे synchronous motor होती है, इस motor को हम तीनों load पर लगा सकते हैं, resistive, capacitive और inductive, तीनों load पर आप लगा सकते हैं, लेकिन जो हमारी induction motor होती है, वह केवल और केवल induction पर काम करती है, या केवल और केवल power factor को down करती है, लेकिन जो हमारी synchronous motor होती है, वह पावर फेक्टर को अब करती है तिक तो यह है दोस्तों कुछ अंतर होते हैं हमारे इंडक्शन मोटर और सिंक्रोनस मोटर में तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह सारे जो पॉइंट्स मैंने आपको बता हैं यह आपको अच्छे लगे होंगे और अगर इंटर्वी होगर हमें भी इन चीज़ों को पूछा जाता है तो आप आसानी से इनका जवाब दे पाएंगे तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक कर दीजेगा